आज हम चर्चा कर रहे हैं कि कौन से ग्रह ऐसे हैं जो आपके काम को बिगारते हैं पंडी जी ने मेश लगन से मेल लगन के लोगों के बारे में बताया सभी लगनों के अनुसार कि कौन से ग्रह हैं जो आपके काम बिगार सकते हैं पंडी जी कुछ जिंदिगी के जरूरी काम होते हैं जिनकी बिगधने को बिच account जायता है जैसे मन लिजय है बच्चों की शादी लगाई बात बढ़ी ons चल रही है यह लग रहा है साथी उगी होगी लेकिन अचानक बिगद जाता है ख़ी बार क्या होता है आदमीकष्ण चाहता है यह न大家都 जमीन है सब कुछ ठीक है पैसे भी आ गए काम शुरू करना जाते हैं तो ऐसे कौन से ग्रह हैं जो हमारे जरूरी कारियों को बिगार देते हैं और उसके लिए क्या उपाय करें बहुत बार ऐसा होता है कि ग्रहों के अलामा कुछ कामों के विशेश ग्रह होते हैं जो अगर का काम के समय कमजोर पढ़ जाएं तो काम विगड जाता है जैसे अगर हम सिक्षा की बात करें तो सिक्षा के काम में अगर रुकावट आ रही है या सिक्षा का काम अगर विगड रहा है आप पक्की तोर पे समझे उसके पीछे चंद्रमा और बुद्ध होंगे अगर आपका स विक्षा संबंधी काम बिगड़ रहा है तो नियमित रूप से सुबह शाम गायत्री मंत्र का जब करिए आपको लाब होगा करियर संबंधी काम बिगड़ता है ब्रिहस्पती और शनी की वज़े से और करियर संबंधी काम अगर गुरु शनी की वज़े से बिगड रहा है तो रोज शाम को शनी मंत्र जपना शुरू करिए आपका काम बनना शुरू हो जाएगा विवा संबंधी जो काम है ये बिगडता है शनी राहू और केतू के कारण अगर आपका विवा संबंधी काम शनी, राहू और केतु की वज़ा से बिगड़ रहा है तो नियमित रूप से भगवान शिव की उपासना करें हास्तोर से शिव परिवार की उपासना करें विवा संबंधी काम नहीं बिगड़ेगा अगर घर बनाना चाहते हैं रिनोवेशन करना चाहते हैं, भूमी पूजन करना चाहते हैं गरि निर्माण का काम करना चाहते हैं नहीं हो पारा है क्या करेंगे? इसके लिए हनुमान जी की उपासना करना कल्यान कारी होगा अगर आपके घर से संबंधित किसी काम में दिक्त आ रही है तो हनुमान जी की उपासना करने से आपको लाब होगा स्वास्थ संबंधि जो मामले होते हैं ये राहू, सूर्य और चंद्रमा की वज़े से बिगड़ते हैं राहू खराब हो, सूर्य गरबढ़ हो, चंद्रमा गरबढ़ हो तो स्वास्त संबंधी मामले विगर जाते हैं इससे निपटने के लिए अधिक से अधिक अगर सूर्य देव की उपासना की जाए तो निश्टित रूप से लाब होता है स्वास्त संबंधी मुश्किलें जीवन में परिशान नहीं करती है